अभी दो-तिन दिन पहले केंद्र सरकार ने CA का कानून पास किया था कल मैंने एक प्रेस कॉंफरेंस करके ये समझाया कि CA कैसे देश के लिए बेहत खतरनाक कानून है और इसे वापस लिया जाना चाहिए आज सुबह माननिये ग्रह मंत्री श्री अमित शाजी ने जो कल मैंने प्रेस कॉंफरेंस की थी उसके उपर उन्होंने बयान जारी किया है उसी का जवाब देने के लिए मैं आज आपसे मुखातेब हो रहा हूँ मैंने उनका बयान सुना माननिये ग्रह मंत्री जी का अपने पूरे बयान में जो प्रश्ण मैंने कल उठाए थे उसका किसी भी एक भी प्रश्ण का उन्होंने जवाब ने दिया उन्होंने केवल मुझे गाली गलोच किया है के जिवाल भरष्ट है के जिवाल ये है के जिवाल ऐसा है के जिवाल वैसा है मुझे छोड़ दीजिये, मैं important नहीं हूँ, देश important है, देश के 140 करोड़ लोग important है, उनकी बात करते हैं मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि आज हम पूरा देश मिलके, सारी सरकारे मिलके, अपने देश के बच्चों को रोजगार देने में असमर्थ हैं जो इतनी भारी संख्या में बाहर से आप पाकिस्तान, बांगलादेश के लोगों को हमारे देश में लाके बसाना चाहते हो, उनको नौकरियां कहां से दोगे, उनके लिए नौकरियां कहां से आएंगी, पहले अपने बच्चों के लिए तो नौकरी का इंतिजाम कर लो, ये म उनके लिए घर, उनके लिए नौकरियां, उनके लिए संसाधन कहां से आएंगे, अपने देश में इतनी गरीबी है, अपने देश में और लोगों के पास नौकरियां नहीं है, घर नहीं है, उनको कहां से लाके बसाओगे, आजादी के बाद काफी बड़े स्तर के उपर मा बहुत सारे लोग भारत से पाकिस्तान और बांगलादेश गए थे और बहुत सारे लोग वहां से इदर आये थे अब जो यह माइग्रेशन इस सीए की वज़े से होने वाला है यह उससे कहीं ज्यादा बड़ा माइग्रेशन होने वाला है पाकिस्तान बांगलादेश अफगा दे दी जाएगी इन तीनों देशों में मिलाके लगबग धाई से तीन करोड अलप संख्यक रहते हैं पाकिस्तान बांगलादेश और अफगानिस्तान में मिलाके लगबग धाई से तीन करोड अल्प संख्या करेते हैं, वहां बहुत गरीब हैं, उनके अज रोजगार नहीं है, भारत में आतो आना और भारत की नागरिक्ता मिलना उनके लिए तो बहुत बड़े सपने की तरह है, और अगर हमने भारत के दरवाजे खोल दिये, इतनी बड़ी संख्या में लो आपने नहीं दिया, आपका ये कहना है कि 2014 से पहले के लोगों को जो आ चुके 2014 से पहले उनको बसाया जाएगा, मैं आप से पूछना चाहता हूँ, 2014 के बाद आना बंद हो गया, 2014 के बाद भी आ रहे हैं, अभी तक आ रहे हैं, रोज आ रहे हैं, तो अभी तक 2000 जो illegal migrant आते जो गुसपैटी हैं, हमारी देश के अंदर आते थे वो डरते थे, कि अगर आ गए तो हमें निकाल देंगे, हमें पकड़ लेंगे, हमें जेल में डाल देंगे, उन्हें डर रहता था, क्योंकि वो illegal थे, अब आप ये कानून लाके उनको legal बना रहे हो, अब उनका डर खतम ह हो जाएगा, पूरे तीनों देशों के अंदर मेसेज है कि भारत सरकार अब जो है, इन तीनों देशों के घुसपैटियों को legal करने जा रही है, तो ये 2014, आज आप 2014 वालों की बात कर रहे हो, कल आप 2019 के पहले वालों की बात करोगे, फिर ये date extend करके 2024 कर दोगे, क्योंकि पूरे देश में कहां-कहां अपने रहुंगियों को बसा रखा है, तो जो इतने एक तरह से दर्वाजा जो खोल रहे हो, इनको जो legal बना रहे हो, ये देश के लिए बहुत खतरना क्या और इतनी भारी संख्या में इसके बाद घुसपैटियों आने वाले हैं, जिसके हम के अंदर सरकारी नौकरियां दो गया, उनको उनके राशनकार बनाएंगे हम लोग, आज दिल्ली के अंदर 72 लाख लोगों के राशनकार हैं, वो कम पढ़ते हैं, हम बार बार के अंदर सरकार को लिखते हैं, हमारे दिल्ली के अंदर गरीब ज्यादा है, राशनकार बढ़ विकार दे रहे हो, सरकारी पैसा हमारा पैसा है, सरकारी पैसा 140 क्रोड लोगों का पैसा है, हमारे टैक्स का पैसा है, पाकिस्तान यू ने टैक्स नहीं दिया, बंगलादेश के लोगों ने टैक्स नहीं दिया, इस देश के लोगों ने टैक्स दिया, इस देश के लोगों के पैसा आप पाकिस्तान और बंगलादेश के लोगों को यह लाके उनको बसाने में खर्च करना चाहते हो यह मनजूर नहीं है इस देश के लोगों को कृपया इसको मैं पूरी विनम्रता के साथ बोल रहा हूं कि कृपया इसको समझने की कोशिश कीजिए और मैं देश के से जानना चाहता हूं आप से जाना ता चाहता हूं जो जो यह मेरी press conference सुन रहे हैं और यह video देख रहे हैं मैं आप से जानना चाहता हूं अगर आपके घर के सामने सड़क के उस पार, पाकिस्तान से आएवे लोगों की जुगियां बसा दी गई, क्या ये आपको मनजूर होगा, कौन लोग हैं जो ये पाकिस्तान से आ गए, कौन लोग हैं जो ये बंगलादेश से आ गए, क्या आपके भहु बेटियां सुरक्षित होंगी, अगर वहाँ पे आए हुए लोगों को बसा दिया गया, पाकिस्तान के लोगों को पूरे देश के अंदर जगे जगे बसा दिया गया, क्या आपको यह मंजूर होगा, क्या आप अपने आपको उनके बीच में सुरक्षित महसूस करोगे, और कौन होगे यह लोग, क्या देश सुरक्षित होगा पतानी कैसे लोगों को पाकिस्तानी भेज़ देगा बहुत सारे लोगों को हमारे देश के अंदर, क्या हमारा देश सुरक्षित होगा? चारों तरफ कानून विवस्था की समस्या नहीं पैदा हो जाएकी इसी को लेके मैं चिंते तो माने ग्रहमंत्री जी मेरी मेरी बात को अन्य था मत जीजे मेरी बात को समझने की कोशिश कीजिए और हम दूसरे देशों से क्यों नहीं सीखते कैनेडा का हाल देख लीजे क्या हो गया विक्सत देश होता था उसने अपने दर्वाजे खोले पूरी दुनिया भर से लोग आ गए और अब वो माइग्रेशन बंद कर रहे हैं अमरी इसका लंडन इसका युके का हाल देख लीजे क्या हो गया जब पूरे दुनिया के अंदर आज सारे देश बाहर से आने वाले इम्मिग्रेशन के इम्मिग्रेंट्स को रोकते हैं और आप दर्वाजे खोल रहे हो सबके लिए कि सारे दुनिया के गरीब यहां पाकिस्तान बंगलदेश के गरीब सारे आके यहां बस जाएं हमारे गरीबों की चिंता फिर कौन करेगा अगर आपको लाना ही है बाहर से लोगों को हमारे देश में पिछले 10 साल में 11 लाख उद्योगपती और व्यापारी भारत छोड़के चले गए के अंदर सरकार की भाजपा सरकार की नीतियों के विज़े से उनके अत्याचार के विज़े से अगर लाना है तो इनको वापस लेके आई है यह हमारी देश के लोग हैं यह भी भारत के लोग हैं यह 11 लाख लोग देश को छोड़के चले गए यह वापस आएंगे यह अमीर देश के अंदर लाके अगर आब बसाएंगे ये देश को मनजूर ही है